कि यात्रियों को कस्टम रिञच्षन के लिए कितने विकल पेश किये जा सकते हैं। कब यात्रि को कस्टम रिञच्षन के लिए रड चानल जाना होगा। जब प्रसिन्जर के पास दूसरी कंट्री से समान खरीदा गया हो, दुटी फ्री अलांज से जायदा हो। पैसा घुष्षित करने के लिए कभी यात्री को कस्टम एक्षिन के लिए ग्रीन चैनल से जाना होगा जब पैसेंजर के पास समान हो और रूटी फ्रेलान से जादा नहीं हो तब यदि यात्री अपने पालतु जानवर के साथ अजहां दो इस बारेन में जानकाई कहों से प्रेप की जा सकते हैं ट्रैवल इफ्रैवल इफ्रेमैन राइट ऑपर अपने समान को आपने प्राप्त करने के बाए यात्रीयों को बाहर के लिए किस जीज की आँशकता होगी Custom clearance Right किस बाद का उलेख करता है tim Question repeat Tim किस बाद का उलेख करता है Duty free वस्तों को import एइउपोर्ट किया जा सकते है Duty free वस्तों को import एइउपोर्ट किया सकते है आया तर्या जाता Right Tim में अन्ने किंग चीजों का भी बनन किया जाता है पैसेंजर को पालतु जैन्वरक्षार यात्रा नहीं करना चाहिए, समान की निकारशी, हतियार, जंगली बनेस पतियार्शी. राइट. इंदियों पिंग्स. राइट. पिरी यात्री अधिक मात्रा में अनुम्मतीत वस्तों को लाता है या ले जाता है, तो क्या होता है? यात्री को ड्यूटी देनी पड़ती है. राइट. सीमा शुरुप नियम के अनुसार कौन सा कारेप अधिबंदित हो सकता है? कुछ समान को लाना या ले जाना. या में रूम. एक्स. कपड़े अभूशन, सौंदर्य, प्रसादन, कैमरा, लैप्टॉप किस पति बंदों की अधिन क्यों नहीं आता है? क्योंकि मैं परसना की उसके लिए इसलिए. राइट. कौन-कौन सी वस्तुएं किस पति बंदों की अधिन नहीं होती है? क्लोधिंग, जल्री, कैमरा, लैप्टॉप, ब्युटी, कॉस्मेटिक्स. राइट, सीमा शुपनियम किस प्रकार से देश के नागरिगों की रक्षा करता है? शंक्राम अप्मिमारियों के प्रसार्श है राइट, सीमा शुपनियम किस देश के किस चीज को नियंतरित करता है? एक कंट्री से दूसरे कंट्री में कुछ समानों को ले जाने में लेंद्रित करते हैं Right Custom Hall में किस प्रकार की जनकारी प्राप्त की जा सकती है Tax Pay Will and Tax Free Allowance Right यदि यातरी के पास दूसरे देश में ख़िदा गया समान है पताव है समान पस्तन, डूटी-फ्री अलावेंच से ज़्यादा है. उस दशा में यात्री को कस्टम इरक्षन के लिए कौन से चैनल पे जाना होगा? Red Channel Right कब यात्री को कस्टम इरक्षन के लिए Green Channel से जाना होगा? जब पैसेंजर के पास समान होगा और वर ड्यूटी फ्री अलाउंस से ज्यादा नहीं होगा तब ग्रीन चैनल से जाना होगा यात्रियों को कस्टम एक्षन के लिए तीन विकल पेश किये जा सकते हैं कौन कौन से राइड चैनल, ग्रीन चैनल, ब्लू चैनल याद्री को कस्टम एक्षन के लिए इतने विकल्ब पिर्ष किये जा सकते हैं? ते ब्लू चैनल का उप्योग कप किया जाता है? अजब पैसंजर ये रोग में आता करो तिम में अन्ने किन चीजों का भी बनन किया गया है? समान की निकाशी, हद्यार जंगली वनस्वत्य और जीए एक वार में प्रों प्रिंदेजर यात्रा की दुरान समान की निकाशी के बारे में जनकारी कहां से प्राप्ती जा सकती है? राइट एरपोर्ड पर कर दे और कर मुक्त बत्ता के बारे में जानकारी कहां से प्राप की जा सकती है कस्टम हाल राइट यदि यात्री अधिक मात्रा में अनुमतित वस्टों को लाता या ले जाता है तो क्या होता है ड्यूटी गरने पड़ती है राइट सीमा शुक नियम के अनुसार कौन सा कार्रे प्रतिबंदित हो सकता है कुछ समानों को लाने या ले जाना राइट कौन-कौन सी वस्टों किसी प्रतिबंदों की अधिन नहीं होती है लोट्स, जरल्री, ब्यूटी, कॉस्मेटिक्स, कैमरा, लेप्टॉप राइट जूटी मुक्त वस्टों कौन-कौन सी है टेवाइको, एल्कोह, पर्फ्यूम राइट सीमा शुक अधिकाय द्वार एकत्रित की गई जूटी सरकार के लिए किस प्रकार लापकाई है गर्वर्मेंट के लिए राजा शुक का एक सुरूत है राइट यदि किसी यातरी के पास जो समान है वह बेजने के उदेश्य से नहीं लाया गया है तता वह समान ड्यूटी फ्रे अलावेंस से जादा नहीं है उस दर्शा में यातरी को कस्टम इरक्शन के लिए कौन से चैनल पे जाना होगा ग्रेंट चैनल राइट यदि यातरी के पास पैसा है कुशित करने के लिए उस दर्शा में यातरी को कस्टम इरक्शन के लिए कौन से चैनल पे जाना होगा राइट चैनल जब यात्री सिर्फ ये रोग उनके अंदर यात्रा कर रहा है उस दर्शा में कस्टम एक्षन के लिए कौन से चैनल से जाना होगा? ब्लू चैनल टिम किस बात का उलेख करता है? ड्यूटी फ्री वस्तो की मातर वो इंपोर्ट ए एक्सपोर्ट किया जा सकते हैं यात्रा के दुरान समान की निकासी के बारे में जनकारी कहां से प्राप की जाती है टिम या राइट यदि यात्री अपने पालतु जन्वर के साथ यात्रा करना चाता है तो इस बारे में जनकारी कहां से प्राप की जा सकते है राइट सीमा शुल्क अधिकारियों द्वारा एकत्रित की गई डूटी सरकार के लिए किस प्रकार लाब कारी है गवर्मेंट के लिए राजाश प्रकास रोत है कपड़े अभूशन से अंदर ये प्रसादन, कैमरा, लैप्टॉप किसी प्रदिवन्तों के लिए क्यों नहीं है क्योंकि मैं परसनल यूज के लिए इसलिए सीमा शुक नियम किसी प्रकार के देश के नागरिकों की रक्षा करता है क्या? सिमा शुक नियम किस प्रकार से देश के नालिकों के अक्षा करता है? संक्राव मेमारी के प्रशाद से सिमा शुक नियम किस देश के किस चीज को नियंतित करता है? सिमा शुक नियम किसी देश के किस चीज को नियंतित करता है? एक कंट्री से दूसरे देश में जब समान ले जाया जाता है उसको नेधर्स करते हैं टिम में अनेक इन चीजों का भी वर्णन किया जा सकता है हतियार, समान की निकाजी, याद्ति का पाल दू जानवर के साथ यात्राना करना जंगली बनस पत्यों जेप हतियार हो दूगया एरपोर्ट पर कर दे और मुक्त बता के बारी में जंगारी कहां से प्राइप की जा सकते है क्स्टम हॉल में किस परकार की जंगारी प्राइप की जा सकते है टेक्स फील्पल guitar टेक्स, फ्री अलांस, राइट, एरपोर्ट पर अपने समान को पुने प्राप्त करने के बाद यात्री को बाहर निकलने के लिए किस चीज की अपशकता है? कॉस्टम क्लिए राइट, राइट, कभ यात्री को कस्टम रिख्शन के लिए रैड चैनल जाना हुआ? जब पैसेंजर के पास दूसरे देश समान खरीदा गया हो, ड्यूटी फ्रे अलाउंस से जाएदा हो, तब रैड चैनल जानल जाना हुआ है? तृट यात्री के पास दूश्रे देश में खईदा गया समान है तथा वे समान पॉस्टोम धिफ्री अलाविन से ज़ादा है उस दर्शा में यात्री को कस्टम एक्षिन के लिए कौन से चैनल पर जाना होगा रेट चैनल जब यद्ट्री के पास समाहनों, ड्यूटी को रिलाउन से जाएदा नहीं होता है जनकारी कहां से प्राप्त की जाती है? टेमो सीमा शुरुक नियम किस देश के किस चीज को नेंटेट करता है? कुस समानों को लाना या लिजाना एक देश से दूसरे देश में समान को ले जाने में परिवन नियंद्रित करता है